एक सवाल ऋषिकेश जो कि हर दर्शक हमसे पूछते हैं, जो नया निवेश करना चाहते हैं हमसे पूछते हैं कि एसआईपी का जो अमाउंट है वो तय कैसे करना चाहिए? आ, किसी को एक गोल, उसने गोल सेट कर लिया, लेकिन यूं तो आप पाँच सौ रुपए से भी एसआईपी की शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन एसआईपी का अमाउंट तय करने का क्या कोई फॉर्मूला है जिसको ध्यान में रखते हुए आप एक मिनिमम अमाउंट से शुरुआत करें और उसके बाद धीरे धीरे इवेंचुअली स्टेप अप करें?
बिल्कुल, सबसे पहला अ, कदम अगर आपको टारगेट करना है अ, या एसआईपी के अमाउंट डिसाइड करनी है तो सबसे पहले ये देखना चाहिए कि तुम्हारा लक्ष्य क्या है। एक लक्ष्य डिसाइड कर लो कि तुम्हें तेरह चौदह तेरह प्रतिशत चौदह प्रतिशत कितना प्रतिशत रिटर्न बनाना है। उस हिसाब से आपको एक मिक्स करना बहुत ज़रूरी है across market caps, large cap, mid cap, small cap के हिसाब से। अ, दूसरा कदम ये है कि अमाउंट कितनी होनी चाहिए जो आपने कहा, तो आपके एक्सपेंसेस के बाद जितना अमाउंट बचता है तो एक्सपेंसेस को बाजू में रख के करीबन 20 से 30 प्रतिशत जब आप करियर चालू करते हैं तो शायद वो प्रतिशत कम होगा, वो उसका अनुपात 10 या 20 प्रतिशत होगा जैसे, लेकिन आपकी करियर में बढ़त होगी, ग्रोथ होगी, उसका प्रपोर्शन 30-40% तक हो जाना चाहिए ऑन एन एवरेज, जिसका आप एसआईपी कर सको। तो ये ये तरीका अ, अपनाना चाहिए कि 20-30 प्रतिशत of your income should go into SIP.